So good morning friends, welcome to my channel EDWARD's WING. And कल हमने हेल्थ इंस्पेक्टर जो है, जूनियर हेल्थ इंस्पेक्टर जो JKSSB के अभी एग्ज़ाम हुए हैं, उसका क्वेश्चन पेपर जो है उसको डिस्कस किया था विद आंसर्स। उसमें हमने जीएस के 40 क्वेश्चन जो थे वो आए थे, वो डिस्कस किए थे। और आज हमें जो है जूनियर health educator का जो एग्ज़ाम है उसका क्वेश्चन पेपर जो है एक शेयर किया गया हमारे साथ, और आज हम उसके ऊपर जितने जीएस के क्वेश्चन हैं वो हम डिस्कस करेंगे, ताकि आने वाले जितने भी jkssb के एग्ज़ाम हैं उसके खिलाफ उसके लिए आइडिया जो है बच्चों को मिल सके, जो नए बच्चे हैं उन्हें आइडिया मिले, और जो नए बच्चे हैं उनके, जो पुराने बच्चे हैं उनकी रिवीजन हो जाए, उनको भी कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज जो है इससे मिल जाए। पता चल रहा था कि JKSSB करंट पैटर्न में कैसे क्वेश्चन डाल रही है, वो हम क्वेश्चन पेपर के ज़रिए एनालाइज कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन जो जीएस का वो था कि which of the following ruler ruled over Jammu from 1733 to 1782। तो 1733 से लेकर 1782 के बीच में जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर की बात नहीं, जम्मू की बात हो रही है, तो जम्मू पर किसका रूल था? तो वो थे राजा रंजीत देव। ठीक है, रंजीत सिंह नहीं है, याद रखिएगा, वो अलग चीज़ है। राजा रंजीत देव जो हैं ये डिफरेंट हैं। ठीक है, उसके बाद नीचे अगर आओगे तो दूसरा क्वेश्चन जो है वो जीएस का आपको देखने को मिला गया था कि कौन सी ऐसी सोशल मूवमेंट थी जिसने कि जो कास्ट बैरियर जो है उसको तोड़ कर क्या किया था कि एक ऐसी प्रथा चलाई थी जिसमें जो लोअर कास्ट के पीपल थे उनके घर में जो है उनके हाथों से खाना बनाकर खाने की परंपरा जो है वो स्टार्ट की गई थी। तो वो थी परमहंस मंडली। ठीक है, तो परमहंस मंडली जो है एक ऐसी सोशल मूवमेंट थी जिसमें जो लोअर कास्ट के लोग थे उनके हाथ से खाना बनाकर खाने की प्रथा जो है वो स्टार्ट की गई थी, ताकि जो कास्ट बैरियर है उसको हटाया जा सके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि सिंपल जो था यूटी पे क्वेश्चन आया था कि दमन एंड दादर हवेली जो है, थोड़ी Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu जो कि अब एक ही यूटी है, उसकी सीधी बात है कैपिटल पूछी गई थी, उसकी कैपिटल कौन सी है, तो वो है दमन। ठीक है, इनकी कैपिटल है दमन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था कि महावीरा की बात हो रही थी, जैनिज़्म पर क्वेश्चन आया था कि महावीरा जो कि ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकार थे जैनिज़्म के, उनकी डेथ जो है वो कौन सी जगह पर हुई थी। ठीक है, तो काफ़ी सारे लोगों ने बोध गया माना होगा। बोध गया में जो है वो बुद्धिज़्म जो है, बुद्धिज़्म के जो फाउंडर रहे थे हमारे, उनकी डेथ हुई थी। जैनिज़्म के जो फाउंडर रहे थे उनकी डेथ जो है वो हुई थी पावापुरी में। ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा पावापुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौसम ऐप जो है ये किसने लॉन्च किया है, तो वो मौसम ऐप से आपको नाम से भी पता चल जाएगा, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज ने जो है ये दिया था, ये वेदर फॉरकास्टिंग के लिए है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोती मस्जिद जो है आगरा में, ठीक है, आगरा फोर्ट के अंदर एक मोती मस्जिद है, उसे किसने बनाया था, तो शाहजहां ने इस मोती मस्जिद को आगरा के अंदर बनाया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है लिथमस जो है, लिथमस एक तरह का एक पीएच आइडेंटिफायर सब्सटेंस होता है, इसका नेचुरल सोर्स क्या है? तो इसका नेचुरल सोर्स है वो है लाइकन। तो लाइकन से हमें मिलता है लिथमस, लिथमस से हम नापते हैं पीएच या एसिडिटी वगैरह नापने के लिए ये यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हरित पथ ऐप जो है ये, सॉरी ऐप नहीं है, इन्होंने पूछा था हरित पथ क्या है, तो हरित पथ बिल्कुल एक मोबाइल ऐप है। ये किसके लिए है? इको फ्रेंडली नेशनल हाईवेज़ जो हैं वो इको फ्रेंडली बनाए जा सकें, ट्रैक किया जा सके कौन से नेशनल हाईवेज़ के इर्द गिर्द जो है कितनी ग्रीनरी वगैरह है, उसके लिए जो है ये ऐप बनाया गया था, ठीक है। तो हरित पथ क्या है? एक मोबाइल ऐप है। स्पोर्ट्स पर एक क्वेश्चन आया था, उसमें था सुब्रतो कप जो है ये कौन से खेल से जुड़ा हुआ है, तो सुब्रतो कप जो है ये फुटबॉल के खेल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो जीएस का देखने को मिला था वो था कि एडवांसिंग मानसून जो है इनमें से किसको कहा जाता है, तो साउथ वेस्ट मानसून जो है इसे एडवांसिंग मानसून कहा जाता है, और जो नॉर्थ ईस्ट मानसून है इसे हम कहते हैं रिट्रीटिंग मानसून, ठीक है। नेक्स्ट जो है ट्राइबल पर एक क्वेश्चन आया था, ट्राइब है एक दिया गया, सेंटिनलिस ट्राइब के बारे में पूछा गया था। सेंटिनली ट्राइब्स जो हैं ये कौन सी जगह पर पाए जाते हैं हिंदुस्तान में, तो ये अंडमान एंड निकोबार में पाए जाते हैं सेंटिनली ट्राइब्स। उसके बाद साइंस का एक क्वेश्चन था कि वो ऑर्गेनिज्म जो कि प्लांट्स और एनिमल दोनों को खाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो वो रहते हैं हमारे ओमनीवोरस, ठीक है। हमारे हर्बीवोरस होते हैं जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं, और हमारे कार्निवोरस होते हैं जो सिर्फ एनिमल्स खाते हैं, जो दोनों खाते हैं उन्हें हम कहते हैं ओमनीवोरस, ओके। उसके बाद आर्ट पर एक क्वेश्चन आया था, हिंदुस्तानी म्यूजिक के साथ कौन सा इन टर्म इनमें से जुड़ी हुई था, वो है तराना, ठीक है। तराना जो है वो हिंदुस्तानी म्यूजिक से जुड़ा है, बाकी जो हैं ये द्राविडियन से जुड़े हुए थे सारे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्टेट्स बाउंड्री पर आया था कि भूटान के साथ कौन सी स्टेट है इंडिया की जिसकी भूटान के साथ बाउंड्री टच नहीं होती, तो अरुणाचल प्रदेश की भी टच होती है, सिक्किम की भी टच होती है, वेस्ट बंगाल की भी टच होती है। मेघालय जो है इसकी बाउंड्री टच नहीं होती भूटान के साथ, ठीक है। मैप बेस्ड क्वेश्चन था, बहुत ही इंपॉर्टेंट था। उसके बाद सिंपल सा क्वेश्चन था, विंटर कैपिटल जो है जम्मू कश्मीर की कौन सी है, तो विंटर कैपिटल जो है वो जम्मू है, ओके। उसके बाद करंट अफेयर का ये क्वेश्चन था कि कौन सी स्टेट है इंडिया की, कौन सी पहली स्टेट है जिसमें हंड्रेड परसेंट घरों में जो है वो एलपीजी आ गई, यानी इस स्टेट के जितने भी घर हैं सब में एलपीजी कनेक्शन जो है वो अब हो चुके हैं, तो वो है हिमाचल प्रदेश। करंट अफेयर था, पिछले दिनों में जो है आपने को आपको देखने को मिला होगा। उसके बाद स्टेट एनिमल जो है जम्मू कश्मीर का वो पूछा गया था कौन सा है, ईजी है, हंगूल जो है स्टेट एनिमल है जम्मू कश्मीर का, तो I hope आप सबने इसको ठीक ही किया होगा, ओके। उसके बाद सिंपल एक और चीज़ पूछी गई थी कि सीधी बात है उत्तराखंड स्टेट जो है इसकी कैपिटल पूछी गई थी कि क्या है, तो इसकी कैपिटल जो है वो है देहरादून, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था कि जैनिज्म रिलीजन जो है ये किसने इन्वेंट किया है, यानी किसने बनाया, ठीक है। वर्धमान महावीर जो है ये जैनिज्म के फाउंडर माने जाते हैं, इसके बारे में आपने पढ़ा ही होगा, ठीक है। उसके बाद डांस पर आया था एक क्वेश्चन कि दांडिया रास जो है ये कौन सी स्टेट का डांस फॉर्म है, तो बिल्कुल डांडिया जो है वो गुजरात का डांस फॉर्म है। इजी क्वेश्चन थे, उतने ज़्यादा टफ नहीं थे, मीडियम लेवल के थे। डायमंड सिटी जो है जम्मू इंडिया की वो कौन सी है, तो वो है सूरत, ठीक है। सूरत को डायमंड सिटी के नाम से जाना जाता है इंडिया में। इंडिया की बात कर रहे हैं, बाहर मत चल जाइएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि अकबर ने जो है गुजरात के ऊपर जब अकबर ने विक्ट्री हासिल की थी तो उसकी याद में उसने एक चीज़ कंस्ट्रक्ट की थी, उसका नाम क्या था, तो that was बुलंद दरवाज़ा, ठीक है। तो बुलंद दरवाज़ा जो है वो कब बनाया गया, जब अकबर जो है गुजरात के ऊपर विक्ट्री हासिल करते हैं तो उसके बाद उसकी याद में वो बनाते हैं बुलंद दरवाज़ा। स्पोर्ट्स पर एक और क्वेश्चन आता है, माइक हसी जो है, माइकल हसी जो है ये कौन सी गेम के साथ जुड़े हैं, तो बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया के एक क्रिकेटर रह चुके हैं माइकल हसी, बहुत अच्छे क्रिकेटर थे, इनको देखिएगा, अब रिटायर हो चुके हैं। आइजवाल जो है ये पूछा गया है कि कौन सी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो है इंडिया की जिसकी कैपिटल आइजवाल है, तो आइजवाल जो है वो है मिजोरम। मिजोरम के आम बहुत अच्छे हैं तो आइजवाल वहाँ की होगी, ठीक है, कोड है भैया, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन जो है काफ़ी बार रिपीट हुआ है, अगेन यहाँ पर मुझे देखने को मिला है कि जम्मू कश्मीर की डांस फॉर्म की बात की जा रही है जो कि सिर्फ विमेंस के द्वारा जो है वो परफॉर्म किया जाता है। कौन सा डांस है जम्मू कश्मीर का, तो वो है राउफ डांस, ठीक है। तो राउफ डांस जो है वो सिर्फ लड़कियों के द्वारा परफॉर्म किया जाता है जम्मू कश्मीर में, ठीक है। उसके बाद पूछा गया है, सीधी बात है कि उत्तर प्रदेश में कौन सी जगह है भैया जहाँ पर गंगा एंड यमुना मीट होते हैं। आप कहेंगे इलाहाबाद, भैया इलाहाबाद तो है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उन्होंने पूछा है कि जिस जगह पर जम्मू सॉरी उत्तराखंड में जहाँ यमुना एंड गंगा मीट होते हैं उस डिस्ट्रिक्ट की कैपिटल कौन सी है। ओके, उस डिस्ट्रिक्ट की कैपिटल कौन सी है, तो डिस्ट्रिक्ट जो है वो तो इलाहाबाद है, लेकिन उसकी कैपिटल जो है वो लखनऊ है। काफ़ी घुमाकर क्वेश्चन पूछा गया था, ट्रिकी क्वेश्चन था, यहाँ पर शायद बच्चों ने गलती करी होगी, ठीक है। उसके बाद largest match large match match factory यानी माचिस की एक फैक्ट्री जो है इंडिया में सबसे बड़ी जो बनाई गई है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, तो बारामूला में जो है मैच फैक्ट्री जम्मू कश्मीर की सबसे बड़ी वो बनाई गई है। ओके, उसके बाद पिलग्रिमेज टैक्स की बात आ रही है कि जम्मू कश्मीर में पंद्रह के अंदर की बात है कि किसी ने पिलग्रिम टैक्स जो है, पिलग्रिम हो गया जो यात्रा वगैरह पे टैक्स लगता है, वो किसने ख़त्म किया था, तो वो थे जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। कल भी हमें इन पे क्वेश्चन देखने को मिला था, आज भी मिल गया, ठीक है। तो माहे जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माहे जो है वो कौन सी स्टेट या यूटी में लोकेटेड है, तो माहे आपको पता है पुडुचेरी जो है यूटी हमारी, उसका एक पार्ट है माहे।
ठीक है। उसके बाद है झीड़ी मेला पर एक और क्वेश्चन देखने को मिला गया था कि कौन सा मेला है या कौन सा फेस्टिवल है जम्मू कश्मीर के अंदर जिसे फार्मर्स फेयर्स के नाम से जाना जाता है, यानी किसानों का मेला जो है उसको किसको कहा जाता है, वो है झीड़ी मेला, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर झीड़ी मेला में हमने कम पढ़, कल पढ़ा था शुगर कैन वगैरह जो है वो काफ़ी बेची जाती है किसानों के द्वारा, ठीक है। उसके बाद टीयर्स जो रहते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर, नेक्स्ट क्वेश्चन साइंस से आया था कि आंसू जो निकलते हैं ह्यूमन बॉडी में वो कौन से ग्लैंड के थ्रू निकलते हैं, तो आंखों में हमारे होते हैं लैक्राइमल ग्लैंड्स, वहाँ से जो है हमारे टीयर्स निकल जाते हैं जब भी हमें खुशी या गम होता है, खुशी के आंसू भी निकलते हैं ना। When electric current flows through a wire it behaves like, तो कहता है कि जब इलेक्ट्रिक करंट जो है एक वायर में से फ्लो कर रही होती है तो वो किस तरह से किस कि, किस चीज़ के कंपैरिजन में एक्ट करती है वहाँ पर, तो बिल्कुल वो मैग्नेट की तरह एक्ट करती है और जो इलेक्ट्रिक आयंस होते हैं उन्हें अपनी तरफ खींचती है और वो चलता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी गलत हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका अगेन बुद्धा के ऊपर जो है बुद्धिज़्म से क्वेश्चन आया है कि जो स्टोरीज हैं जो कि बुद्धास की पास्ट लाइफ के बारे में बताती हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो उन्हें कहते हैं हम जटका स्टोरीज, ठीक है। तो जटका स्टोरीज जो है वो। देन इंदस वैली पर आपको क्वेश्चन देखने को मिला, कहते हैं कि मोस्ट प्रोमिनेंट जो है पॉटरी कौन सी थी जो कि इंदस वैली सिविलाइजेशन में यूज़ होती थी, तो प्लेन पॉटरी, बिल्कुल मोस्ट प्रोमिनेंट प्लेन पॉटरी थी, although black and red ware pottery भी वहाँ पर मिलती थी, पेंटेड ग्रे वेयर पॉटरी भी मिलती थी, लेकिन सबसे प्रोमिनेंट जो थी वो थी प्लेन पॉटरी, ठीक है। ज़्यादा डिज़ाइन नहीं निकालते थे बेचारे, सिंपल प्लेन पॉटरी बना देते थे। उसके बाद स्पोर्ट्स पे एक और क्वेश्चन है, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम जो है वो इंडिया में कहाँ पर है, तो आपको पता है दिल्ली में है, इसमें जो है कोई भूलने वाली बात नहीं है, ठीक है, ये भूलना भी नहीं चाहिए। उसके बाद डोगरा डायनेस्टी पे क्वेश्चन आया था कि अठारह सौ छियासी, सॉरी, अठारह सौ छियालीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक, यानी जब तक जम्मू कश्मीर आज़ाद, ये देश आज़ाद होता है, तब तक यहाँ पर जम्मू कश्मीर पर किसका रूल चलता है, कौन सी डायनेस्टी होती है, तो डोगरा डायनेस्टी होती है, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। उसके बाद स्पोर्ट्स का एक और क्वेश्चन था करंट अफेयर में, F I V B that is federation of international volleyball board जो है ये कौन से स्पोर्ट्स के साथ जो है ये ऑर्गेनाइजेशन जुड़ी है, तो वॉलीबॉल बोर्ड की है तो वॉलीबॉल से ही होगी, ठीक है। उसके बाद करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है कि एम स्ट्राइप जो है ये एक तरीका है जो कि कौन से एनिमल को ट्रैक करने के लिए जो है वो लगाया गया है, बनाया गया है, तो वह है टाइगर्स। टाइगर्स के ऊपर स्ट्राइप्स होती हैं, उनकी स्ट्राइप्स वगैरह गिनकर जो है बताया जाता है कि कौन से कितने नंबर ऑफ टाइगर्स जो है अभी किस जंगल में पाए गए हैं, ठीक है। उसके बाद आखिरी क्वेश्चन जो है ये बिल्कुल ये गलत क्वेश्चन है, इसके खिलाफ आप रिप्रेजेंटेशन भी अगर आप चाहें तो दे सकते हैं, क्योंकि मौजूदा यूटी की अगर आप बात देखोगे तो इंटरनेशनल बाउंड्रीज जो है वो दो ही कंट्रीज़ के साथ शेयर करती है, that is Pakistan and Afghanistan. तो जम्मू कश्मीर यूटी के पर्सपेक्टिव से देखें तो ये जो तीन आंसर दिया गया है jkssb की तरफ से ये गलत आंसर है, क्योंकि यूटी जम्मू कश्मीर की जो है वो अब सिर्फ दो ही इंटरनेशनल दो ही इंटरनेशनल कंट्रीज़ के साथ बॉर्डर शेयर करती है। हाँ, अगर स्टेट के पर्सपेक्टिव से पूछा गया था, एरेस्टवाइल स्टेट के पर्सपेक्टिव से, तो फिर ज़रूर जो है वो तीन कंट्रीज़ के साथ जो है वो इंटरनेशनल बाउंड्रीज शेयर करती है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। दूसरा कोई पेपर मिलेगा तो उसे भी हम डिस्कस करेंगे। तब तक बने रहेगा हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए EDWARD'S WING।